वहीं तमनामने पुलिया बह जाने के बाद से लेलूंगा विधायक चक्रधर सिंग सिधार ने जांच की मांग की हैं और 14 अगस्त को देवगरपुल बह जाने दुरघटना का एक फेलर जालक की मौत हो गई थी वहीं कार बह जाने से पांस लोगों को ग्राबने रेस्क्यू क तो हमें काफी आक्रोश भी देखा जा रहा है